आपको लगता है कि अब ये आरपार की लड़ाई है, आने वाले दिरों में कई राज्यों में चुनाओं है, दिल्ली मॉडल की बात आप लोग देज भर में करते हैं, तो क्या आप सीधे बीजेपी से टककर है या फिर बीजेपी किसी बड़े नेता से टककर है, आप क्या कहन से तमाम सुरक्षा बल है, वो तैनात किया गया है, बैरिकीट लगा के रास्ते को रोक लिया गया है, और आमाधी पाटी के तमाम बड़े मंत्री, नेता, सांसत यहाँ पर मौझूद हैं, बात करेंगे हम दिल्ली सरकार में मंत्री के अलाज गहलों से, क्योंकि दिल्ली सरक हैं, जब तक वो बाहर नहीं आते, तो दिल्ली की जनता यह सारे चीज़ देख रही है, कि किस परकार से पिछले 7-8 सालों में दिल्ली सरकार ने बढ़िया काम किया, स्कूलों को, हस्पतालों को, पॉब्लिक ट्रांस्पोर्ट को अच्छा किया, और वो ही चीज़ देखके मेरी खाल से बीजेपी के मन में कहना कहीं डर है, कि एक सरकार है, जो कि बढ़िया काम लगातार करते जा रही है, दिल्ली के बाद पंजाब में बढ़िया काम चल रहा है, मेरी खाल से कहना कहीं उनको वो ही डर है, कि इसको जो अच्छा काम हो रहा है, देश वासियों के लि नेता से टककर है आप क्या कहना चाहेंगे नी टककर तो बीजेपी से है लेकिन जिस परकार से मैं समझता हूं कि जो भी पार्टी उबर के निकल रही है और यह साफ है कि पिछले कुछ सालों में तमाम देश वासियों का और दिल्ली वासियों का जो प्रेम और आशिवाद जि उस परकार से किसी और पार्टी को नहीं मिला इतने कम समय में नैशनल पार्टी जो है वो आमाधनी पार्टी बनी है तो कहीं ने कहीं मेरी रिखल से वो डर और भे है बीजेपी के मन में इस पार्टी को जैसे भी है रोका जाए बिलकुल देंगे हम तो पहले भी त्यार थे झाल झाल